आदेन यह देख जी जब हम सदन के अंदर आते हैं हमारे यहां नाद ब्रह्म की कल्कुना है हमारे सात्र में माना जया है किसी एक स्थान पर अनेक बार एकी लए में उच्चानन होता है तो वो तपोस्थली बन जाता है उसके एक पॉजिटिव वाइब होते हैं नाद की एक ताकत होती है जो स्थान को सिद्धी स्थान में परिवर्तित कर देती है दमान तव यह सदन भी उस साथ साड़े साथ हजार जन्प्रतिनीदियों के द्वारा बार बार जो सब्द जो बाणी यहां गूंजी है उसने इस सदन में हम बैठकर आगे चर्चा करे या ना करे लेकिन इसकी गूंज इसे तिर्थक शेत्र बना देती है एक जांगरत जगह बन जाती है और लोग कंत्र की स्प्रति सद्धा रखने वाला व्यक्ति आज चें प्रचास साल के बाद भी जब नहां देखने के लिए भी आएगा तो उसे उस गूंज की अनुफूती होगी कि कभी भारत की आत्मा की आवाज यहां पर गूंज ती थी और इसलिए देश्माहदे यह वो सदन है जहां कभी भगत सी बटकेश्वर दत्त होना अपनी बीरता सामर्त से अंग्रेज सल्तनत को जगा दिया ता बम का धमाका करका वो बम की गूंज भी जो देश का भगा चाहते हैं उनको कभी सोने नहीं देती अधनिय देख जी यह वो सदन है जहां पंडी जी को इसलिए भी याद किया नेक बातों लिए याद करेंगा लेकिन हम जुरू याद करेंगे इसी सदन में पंडीत नहरु का एड़ श्ट्रोक ऑफ मिड्नाइट की गुंज हम सब को प्रेरीद करती रहेगी और इसी सदन में अटल जी ने कहा था वो शब्द आज भी गुंज रहे इस सदन में सरकारे आएगी जाएगी पार्टियां बनेगी बिगड़ेगी लेकिन ये देश रहना चाहिए करता ही जाएगी जाएगी लेकिन भुंज हमा शब्रबुन